नमस्ते छात्रों, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में द्वारसमुद्र के होयसल वंश का इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो इससे पहले वाले वीडियो में हमने देवगिरी के यादव वंश के बारे में पढ़ा था और जो ये दक्षिणापथ के जो लघु राजवंश है इनके बारे में एक साथ भी हमने संक्षिप्त रूप से पढ़ा था। तो पहले वाले वीडियोज़ को देखिएगा, आपके ये वीडियो भी समझ में आएगा, ठीक है। और यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old days को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब करें से और वीडियोज़ को लाइक और शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी इतिहास से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी पहुंच सके और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण तैयारी कर सकें, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं द्वारसमुद्र के होयसल वंश का इतिहास। होयसल यादवों की एक शाखा थे। होयसल वो यादवों की ही एक शाखा थे जो अपने आप को चंद्रवंशी मानते थे। वे गंगवाडि के पश्चिम में चालुक्य नरेशों के सामंत के रूप में शासन करते थे। उनका राज्य चालुक्य तथा चोल साम्राज्यों के बीच एक मध्यस्थ राज्य था। चालुक्य नरेश सोमेश्वर तृतीय के समय में इस वंश के विष्णुवर्धन ने अपने को स्वतंत्र कर दिया। वह एक महत्वाकांक्षी शासक था और उसने चालुक्य राज्यों को जीतकर अपनी शक्ति का विस्तार कर दिया। ग्यारह सौ उनचास ईस्वी तक उसने धरवार के बंकापुर में अपने को सुदृढ़ कर लिया तथा अपनी राजधानी द्वारसमुद्र को अपने पुत्र की अधीनता में छोड़ दिया। प्रारंभ में वह जैन मतानुयायी था, परंतु बाद में रामानुज के प्रभाव से वैष्णव हो गया। उसके बाद उसका पुत्र नरसिंह राजा बना। उसके समय में कलचुरि सरदार बिज्जल ने उस पर आक्रमण किया तथा बनवासी को उससे छीनकर अपने अधिकार में कर लिया। नरसिंह ने ग्यारह सौ तिहत्तर ईस्वी तक शासन किया। नरसिंह के बाद उसका पुत्र वीर बल्लाल द्वितीय, जो ग्यारह सौ तिहत्तर से बारह सौ ग्यारह ईस्वी में राजा बना, उसने होयसल राज्य का आगे विस्तार किया। उसका चालुक्य शासकों से भी युद्ध हुआ। वस्तुतः उसी के काल में होयसल चालुक्यों की अधीनता से अपने को पूर्णतः मुक्त कर सके। ग्यारह सौ नब्बे ईस्वी में बल्लाल ने चालुक्य नरेश सोमेश्वर चतुर्थ तथा उसके सेनापति ब्रह्म को अंतिम रूप से परास्त किया, जिससे चालुक्य शक्ति का विनाश हो गया। उसके बाद बल्लाल के यादव भीलम के साथ कई युद्ध किए। अंततः ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में उसने गड्डम के निकट भीलम को पराजित किया तथा कृष्णा नदी तक के भूभाग पर अपना अधिकार कर लिया। परंतु बारह सौ दस ईस्वी में यादव वंश के सिंघन ने पुनः बल्लाल को पराजित कर उन प्रदेशों पर अपना अधिकार कर लिया था।
बल्लाल द्वितीय के बाद नरसिंह द्वितीय सोमेश्वर तथा नरसिंह तृतीय ने 1211 ईस्वी से बारह ईस्वी तक बारी बारी से शासन किया। उनका मदुरा के पाण्ड्य वंश के साथ युद्ध होता रहा। होयसल कुल का अंतिम शासक नरसिंह तृतीय का पुत्र वीर बल्लाल तृतीय, जो 1310 से तेरह ईस्वी में था, उसके शासनकाल में, उसके शासनकाल में अर्थात 1310 से 1311 ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति मलिक काफूर ने होयसल राज्य पर आक्रमण किया। वीर बल्लाल पराजित हुआ तथा उसने अलाउद्दीन को वार्षिक कर देना स्वीकार कर लिया। उसने मलिक काफूर को अतुल संपत्ति उपहार में दी। वीर बल्लाल तेरह ईस्वी तक अलाउद्दीन के करद के रूप में शासन करता रहा। इसके बाद होयसलों की स्वतंत्रता का अंत हो गया। अब देखिएगा होयसलों का जो कला एवं स्थापत्य काल है वो देखिएगा क्या था इसमें। होयसल राजाओं का काल कला एवं स्थापत्य की उन्नति के लिए विख्यात है। उनके काल में मंदिर निर्माण की एक नई शैली का विकास हुआ। इन मंदिरों का निर्माण भवन के समान ऊँचे ठोस चबूतरे पर किया जाता था। चबूतरों तथा दीवारों पर हाथियों, अश्वारोहियों, हंसों, राक्षसों तथा पौराणिक कथाओं से संबंधित अनेक मूर्तियां बनाई गई हैं। उनके द्वारा बनवाए गए सुंदर मंदिरों के कई उदाहरण आज भी हलेबिड, बेलूर तथा श्रवणबेलगोला में प्राप्त होते हैं। होयसलों की राजधानी द्वारसमुद्र का आधुनिक नाम हलेबिड है, जो इस समय कर्नाटक राज्य में स्थित है। वहाँ के वर्तमान मंदिरों में होयसलेश्वर का प्राचीन मंदिर सर्वाधिक प्रसिद्ध है, जिसका निर्माण विष्णुवर्धन के शासनकाल में हुआ। यह 160 फुट लंबा तथा 122 फुट चौड़ा है। इसमें शिखर नहीं मिलता। इसकी दीवारों पर अद्भुत मूर्तियां बनी हुई हैं, जिनमें देवताओं, मनुष्यों एवं पशु पक्षियों आदि सबकी मूर्तियां हैं। विष्णुवर्धन ने 1117 ईस्वी में बेलूर में चेन्ना केशव मंदिर का भी निर्माण करवाया था। वह 178 फुट लंबा तथा 156 फुट चौड़ा है। मंदिर के चारों ओर वेष्टनी है, जिसमें तीन तोरण बने हैं। तोरण द्वारों पर रामायण तथा महाभारत से लिए गए अनेक सुंदर दृश्यों का अंकन हुआ है। मंदिर के भीतर भी कई मूर्तियां बनी हुई हैं। इनमें सरस्वती देवी का नृत्य मुद्रा में बना मूर्ति चित्र सर्वाधिक सुंदर एवं चित्ताकर्षक है। होयसल मंदिर अपने निर्माण शैली, आकार, प्रकार एवं सुंदरता के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने द्वारसमुद्र के होयसल वंश के बारे में जानकारी प्राप्त की, उनकी कला स्थापत्य के बारे में जानकारी प्राप्त की और वीडियो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। अतः बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।